Hello friends, cooking with Rekha channel पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं कस्टर्ड केक और ये बिल्कुल वैसा बनेगा जैसा कि आप मार्केट से लाते हैं ना ब्रिटानिया केक, बिल्कुल वैसा बनेगा और उससे भी ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी होगा। बहुत ही इजी केक है, सबसे इजी केक है ये बनाना। बनाकर ट्राई कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं कस्टर्ड केक बनाना। तो केक के लिए सबसे पहले तो हमने वन थर्ड कप रिफाइंड ऑयल ले लिया है, एक चम्मच और लिया है, मतलब चीनी को पीस कर हमने तीन बड़े चम्मच इसमें ऐड कर लेने हैं। तीन बड़े चम्मच चीनी ली है, इसे अच्छे से मिक्स करना है। अब हम इसमें डाल देंगे तीन बड़े चम्मच कंडेंस्ड मिल्क के, घर का बना हुआ कंडेंस्ड मिल्क है, इसकी रेसिपी ऑलरेडी हम चैनल पर अपलोड कर चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे तीन चम्मच दही के। यदि आपके पास कंडेंस्ड मिल्क नहीं है तो आप दही को डबल यूज़ कर लीजिए, तीन की जगह छः चम्मच डालकर यूज़ कर सकते हैं, फिर आपको कंडेंस्ड मिल्क डालने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे से इसे मिक्स करना है, बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है क्रीम की तरह। तो अच्छे से मिक्स कर दिया है हमने सब चीज़ें। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक कप मैदा। सबसे पहले एक कप मैदा डालेंगे, इसमें एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आधा कप इसमें डाल देंगे हम कस्टर्ड पाउडर। ये वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर है और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें आधा कप और हम मैदा यूज़ करेंगे। डेढ़ कप मैदा लिया है हमने और आधा कप कस्टर्ड पाउडर। थोड़ा सा दूध डाल देंगे। दूध अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार डालें, जितनी आपकी रिक्वायरमेंट हो उतना दूध यूज़ कीजिएगा। अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा दूध डाल के। और ये देखिए हमारा जो मिक्सचर है बिल्कुल रेडी हो जाएगा अब, बिल्कुल बहुत ही अच्छी तरह से ये देखिए मिक्स कर लिया है हमने। बिल्कुल यही कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो देखा कितना ईजीली हमारा बैटर रेडी हो गया केक का। बहुत ही इजी केक है ये। अब एक केक टिन ले लिया है जिसमें हमने नीचे बटर पेपर लगा लिया है। आपके पास बटर पेपर नहीं है तो ओनली आप ऑयल से ग्रीस कर सकते हैं, हल्का सा ऑयल ब्रश कर लीजिए। तो इसे हम डाल देंगे ट्रे में। आज का जो केक है वो हम अवन में बनाने जा रहे हैं। वैसे हमने कढ़ाई में बहुत सारे केक शेयर किए आपके साथ, आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर कि कढ़ाई में किस तरह से केक बनाए जाते हैं। ये अवन में बनाने जा रहे हैं तो अवन को हमने 10 मिनट पहले से प्री हीट करने के लिए 180 डिग्री पर रख दिया था। थोड़ा सा टैप कर लेंगे और इसे अवन में हम आधे घंटे के लिए बेक करने के लिए छोड़ देंगे। ये थोड़ा सा पतला केक है इसलिए आधा घंटा लगा रहे हैं। यदि आपके केक थोड़ा सा मोटा है तो आप जो है 45 मिनट्स भी बेक करने के लिए लगा सकते हैं। तो हमने आधे घंटे के लिए इसे छोड़ देना है 180 डिग्री पर।
तो आधा घंटा हो चुका है, तो केक हमारा बेक हो चुका है। चेक कर लेते हैं, ऊपर से क्रैक आया है, इसका मतलब केक बहुत ही अच्छी तरह से बेक हुआ है। तो निकाल लेते हैं केक को। नाइफ़ डालकर चेक करेंगे, इस तरह से नाइफ़ बाहर साफ आ रहा है, इसका मतलब हमारा केक बहुत अच्छी तरह से बेक हो चुका है। यदि नाइफ़ में चिपचिपा बाहर आए तो आप केक को पाँच से दस मिनट और बेक कर सकते हैं। तो इसे ठंडा होने देंगे बीस से पच्चीस मिनट के लिए। केक ठंडा हो चुका है तो अब हम इसका बटर पेपर निकाल देंगे। केक को आप तभी काटिए जब आपका केक बहुत अच्छी तरह से ठंडा हो जाए। केक जितना ठंडा होगा उतना ही अच्छी तरह से आपका जो केक है वो कट पाएगा। इसका बटर पेपर हमने निकाल दिया है। देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से बेक हुआ है हमारा केक, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। आपको काट कर दिखाते हैं, अंदर से ये बहुत ही प्यारा बना है। पहले इसकी जो साइड्स है वो हम कट कर लेते हैं चारों तरफ से। हमने चारों तरफ से इसकी साइड्स कट कर लिया। आप चाहें तो इस तरह से लंबे लंबे पीस भी केक के कट कर सकते हैं इस तरह से, या फिर इसको दो हिस्सों में डिवाइड करके, ये देखिए हमने इस तरह से कुछ लंबे लंबे पीसेस निकाल दिए साइड से कट करके, और या फिर दो हिस्सों में इसे काट लीजिए। और आप छोटे छोटे पीसेस भी, जैसे मार्केट से आप केक लाते हैं ना ब्रिटानिया केक, उसके कैसे होते हैं छोटे छोटे पीसेस, बिल्कुल उसी तरह से भी काट सकते हैं। और ये बिल्कुल उसी तरह का केक बना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी केक बनकर रेडी हुआ है। ये देखिए अंदर से देखिए कितना जालीदार और कितना स्पॉन्जी केक बना है ये, और eggless cake है जबकि ये। तो बनाकर आप ट्राई कीजिएगा इस केक को। आप इसे इवनिंग में स्नैक्स के टाइम पर खा सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं, बच्चों को ये बहुत ही पसंद आएगा ये केक। एक बार बनाकर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाइएगा। बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि बेल बटन को प्रेस करने से ही आप तक हमारी सारी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले पहुंच पाएगी। बहुत ही जल्दी मिलती है एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Take care, bye bye.